थोड़ा सा थोड़ा सा रियल रियल अब ये थोड़ा सा थोड़ा सा real practical aspect of life है जिसमें मतलब now now.
Boss के शो में आपके वोट्स are my biggest.
जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बहुत ही बुरी खबर जो है Vicky Jain के परिवार को लेकर और Vicky Jain को लेकर सामने आ रही है। आपको बता दें दोस्तों, इस वक्त जो है ऐसा शॉकिंग इविक्शन हुआ है जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Vicky Jain की। आपको बता दें Vicky Jain mid week eviction जो है हो चुका है और विक्की जो है घर से बेघर इस वक्त हो गए हैं। घर से बेघर होते ही सबसे पहले जो है उन्होंने किसका दर्शन किया, कहाँ गए, क्या किया, सारी अपडेट हम आपके लिए लेकर आए हैं। और आखिरकार Vicky Jain को क्यों निकाल दिया गया मिड वीक इविक्शन में, ये भी हम आपको बताएंगे कि क्यों बिग बॉस जो है बायस्ड हो गए हैं इतने ज्यादा। वैसे तो अपने आप को वो पहले ही बायस्ड कह चुके हैं, जो मॉर्निंग में सॉन्ग चलता है बिग बॉस का, आपको बता दें, लेकिन उससे भी ज्यादा उन्होंने जो है इस बार बायस्ड दिखाया है। हालांकि विक्की जो थे डिजर्विंग नहीं थे घर से बेघर होने के लिए, लेकिन उन्हें होना पड़ा। ऐसे में ankita lokhande का इस वक्त जो है रो रो कर बुरा हाल हुआ पड़ा है। आपको बता दें, अगर अंकिता को इस प्रकार से रुलाना ही था बिग बॉस को तो दो तीन हफ्ते पहले विक्की को निकलवा देते। अगर वोटिंग के आधार पर जब कंटेस्टेंट नहीं निकल रहे हैं बिग बॉस के घर से, तो जब खुद को ही डिसाइड करना है, सब कुछ फिक्स रखना है, विनर भी, भी फिक्स करना है, किसको निकालना है उसे भी फिक्स करना है, तो सब कुछ बायस्ड चल रहा है। मनारा को ऐसा ना हो कि कहीं विनर ही घोषित कर दे, जिस प्रकार से मनारा को बचाने की कोशिश कर रहे हैं बिग बॉस। लेकिन अब बता दें, ऐसे में जब Vicky Jain घर से बाहर आए हैं तो उन्होंने एक नहीं कई सारे खुलासे किए हैं। यहां तक कि अपनी शादी को लेकर भी खुलासा किया है, तलाक को लेकर भी खुलासा किया है और उनकी माताजी इस वक्त जो बीमार है उनसे मिलने को लेकर भी उन्होंने खुलासा किया है। सबसे पहले हम आपको बता दें, आखिर Vicky Jain घर से बेघर होते ही वो किसके पास गए, कहां जाकर किसके गले लगकर फूट फूट कर रोए, ये जानकारी जो हम आपसे साझा करेंगे। चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि बिल्कुल फ्री है। और नीचे रेड बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब के साथ जो है बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ताकि हर लेटेस्ट के अपडेट की जानकारी जो होगी बिग बॉस से जुड़ी छोटी से छोटी अपडेट की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। जैसा कि आप सभी तो जानते ही हैं कि इस वक्त Vicky Jain की मां की तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन ग्रैंड फिनाले में उन्हें बुलाने के लिए और बिग बॉस के टीआरपी में चार चांद लगाने के लिए, बढ़ाने के लिए है जो है मेकर्स पूरी कोशिश में लगे हैं कि Vicky Jain की मां ranjna jain ही जो है ग्रैंड फिनाले में शामिल हो, ना कि कोई और सदस्य। हालांकि weekend ka war पर उनकी भाभी जी आई और उन्होंने खुलासा किया। विक्की की भाभी ने साफ तौर पे खुलासा किया कि उनकी माता जी, उनकी सासू माँ की जो है तबीयत ठीक नहीं है और फास्टिंग पे थी वो, फिर भी वो वीक फैमिली वीक में आई और उसके बाद जो है ट्रोलिंग की वजह से, लोगों के ताने सुनने की वजह से और खुद जो बहू को खरी खोटी उन्होंने सुनाई उस पर पछतावा करके जो है उन्हें बीमार हो गई, वो एकदम से बीपी हाई हो गया उनका और अभी इस वक्त इलाज चल रहा है, दवाइयां चल रही है उनकी, अभी रेस्ट पर हैं वो। लेकिन जब Vicky Jain घर से बेघर हुए और उन्हें पता चला तो वो सबसे पहले जो है बताया जा रहा है अपनी माताजी को कॉल किया, वीडियो कॉल किया और उनका हाल चाल जो है सबसे पहले जाना, क्योंकि आप सब अच्छे से जानते हैं कि अंकिता के मुंह से भी विक्की कभी भी अपनी माताजी के बारे में कुछ उल्टा नहीं सुन सकते। अगर उनकी माताजी गलत है तो भी वो जो है अपनी माँ का ही पक्ष लेंगे और हर बेटा ऐसा ही करता है मोस्टली। लेकिन आपको बता दें अभी उनकी माताजी की तबीयत ठीक नहीं है, आप लोग प्रे जरूर कीजिएगा। आपको बता दें Vicky Jain जो है उनका इविक्शन आखिरकार मिड वीक इविक्शन किस प्रकार से हुआ, क्या स्ट्रेटजी जो थी मेकर्स ने रची थी, बिग बॉस ने रची थी, क्यों इतना बायस्ड हो रहे हैं वो, तो आपको बता दें जैसे कि आप सभी को तो पता ही है कि bigg boss 17 के फिनाले में अब बस सिर्फ और सिर्फ 4 से 5 दिन ही बचे हैं और फिनाले से पहले Vicky Jain Bigg Boss house से इस वक्त आपको बता दें बाहर हो चुके हैं। ऐसे में फैन क्लब पर उनके एलिमिनेशन की चर्चा जो है जोरों शोरों से इस वक्त आग की तरह फैली हुई है। विक्की के एलिमिनेशन की खबर ने इस वक्त फैंस को शॉक कर दिया है। हालांकि कुछ लोग चाहते थे विक्की को जो है निकाल दिया जाए, साथ ही अंकिता को भी निकाला जाए। अंकिता के भी निकलने की खबर आ रही है, वो हम आपको बाद में बताएंगे। लेकिन अगर Vicky Jain की बात करें तो उनकी इतनी पॉपुलैरिटी नहीं थी, जो भी उन्हें जानते थे सिर्फ अंकिता के हस्बैंड के नाम से ही जानते थे। और कल के जो इंटरव्यू हुए हैं, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई घर के अंदर, बिग बॉस के घर अंदर, तो घुटनों के बल जो है पति ने मांग भी लिया माफी सारी गलतियों के लिए। अब उनकी स्ट्रेटजी थी अपनी इमेज को सही करने की या क्या थी, जो वो, वो अंदर अपने वही जानते होंगे। लेकिन हम आपको बता दें Vicky Jain जो है उन्हें कोई पसंद नहीं कर रहा है। वैसे अगर Vicky Jain की बात करें उनके इविक्शन की, तो Vicky Jain ने जब बिग बॉस हाउस में कदम रखा था दोस्तों, तो लोग उन्हें ankita lokhande के पति के तौर पर जानते थे, पर विक्की ने अपने गेम से ऑडियंस के साथ साथ बिग बॉस को भी हैरान कर दिया, क्योंकि वो बातों के धनी जो हैं। विक्की ने पॉपुलर पॉपुलर यूट्यूबर्स और एक्ट्रेस के बीच खुद को साबित किया अच्छे तरीके से। जनता हो या सेलेब्स, हर कोई उनका फैन बन गया था इतने ही दिनों में। माना जा रहा है दोस्तों कि विक्की शो के टॉप 5 फाइनलिस्ट में से एक होंगे, पर ऐसा अब नहीं हुआ। मेकर्स ने विक्की को फिनाले की रेस से बाहर कर डाला। इतना ही नहीं, आपको ये जानकर काफी हैरानी होगी कि इस हफ्ते bigg boss 17 के घर में डबल इविक्शन हुआ। आयशा खान के बाद ईशा मालवीय शो से बाहर हो गई। इसके बाद अरुण मुरावर, अंकिता, मनारा, विक्की और अभिषेक फिनाले के टॉप 6 कंटेस्टेंट में शामिल हो गए। पर बिग बॉस को फिनाले से पहले शो में ट्विस्ट लाना था, इसलिए उन्होंने मिड वीक एक इविक्शन रखा और जिसमें फॉरेस्ट टास्क वाला इविक्शन रखा। इस इविक्शन के दौरान विक्की को शो से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। वहीं इस वक्त जो है ankita lokhande टूट चुकी है पूरी तरह से, रो रो कर उनका बुरा हाल है। पता नहीं अब वो फिनाले तक कैसे खेलेंगी। और आपको ये जानकर काफी ज्यादा दुख होगा कि इस वक्त अंकिता के लिए दो बहुत ही बुरी खबर है। एक तरफ जहां उनकी माताजी का Hospital में इलाज चल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ उनके विक्की जो है विक्कू जो है निकल गए हैं अब घर से और अकेले उन्हें सरवाइव करना पड़ेगा bigg boss 17 के घर में, जो वो नहीं कर पाएंगी। पहले भी वो काफी बार बोल चुकी है।
अब
बेटे ने सबसे पहले घर से निकलने के बाद जो है अपनी माता का दर्शन किया और दर्शन करके उनका हाल चाल पूछा। बताया जा रहा है वीडियो कॉल के जरिए जो उन्होंने बातचीत की है और कहा है कि माँ जल्दी से ठीक हो जाओ और आपको ग्रैंड फिनाले में आना है, ग्रैंड फिनाले देखने के लिए अपनी बहू का। वहीं अगर ग्रैंड फिनाले की बात करें दोस्तों तो छह घंटे तक ग्रैंड फिनाले चलने वाला है। अट्ठाईस जनवरी को जो है bigg boss 17 का ग्रैंड फिनाले है और फैंस बहुत एक्साइटेड हैं, अपने अपने फेवरेट कंटेस्टेंट को वोट भी कर रहे हैं। वेल, अगर आपको नहीं पता कि वोट कैसे करना है तो आप सिर्फ और सिर्फ जियो सिनेमा ऐप पर ही वोट कीजिएगा। आप जियो सिनेमा ऐप ओपन करेंगे तो आपको वोट का ऑप्शन मिलेगा और फिर आप वोट कर सकते हैं, किसी और ऐप पर जाकर ना करें, नहीं तो वो वोट काउंट नहीं होगा। अगर वहीं विनर की बात करें तो इस वक्त सबसे पहले नंबर पर नाम जो आ रहा है वो अभिषेक, दूसरे नंबर वहीं मुनावर की आ रही है। आप किसे वोट कर रहे हैं और किसे चाहते हैं bigg boss 17 का विनर बने, विजेता बने, नाम जरूर कमेंट सेक्शन में जो है मेंशन कीजिएगा और ये जरूर बताइएगा कि Vicky Jain का जो eviction हुआ है, बेघर हुए हो, क्या वो सही है, निकलना चाहिए था उन्हें या नहीं।